नेपाल राष्ट्र के लोगों का फर्जी कूटरचित आधार कार्ड बनाने वाले गिरोह के चार सदस्यों को एसटीएफ उत्तर प्रदेश को गांधी आश्रम गली कुल्ही बाजार जनपद महाराजगंज से गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त हुई। गिरफ्तार अभियुक्तों में पहला नरेंद्र प्रताप सिंह पुत्र सोमनाथ सिंह निवासी व थाना कुल्ही बाजार जनपद महाराजगंज, दूसरा मैनुद्दीन उर्फ सलमान पुत्र स्वर्गीय बिस्मिल्ला कुरैशी निवासी उस्मान नगर थाना नौतनवा जनपद महाराजगंज, तीसरा आशु थापा पुत्र स्वर्गीय जीवन थापा निवासी वार्ड नंबर चौदह गौतम बुद्ध नगर फूलगली थाना नौतनवा जनपद महाराजगंज, चौथा श्याम सुंदर चौहान पुत्र रामनिवास चौहान निवासी त्रिलोकपुर धौला पानी थाना सोनौली जनपद महाराजगंज के रूप में हुई है। इनके पास से चार अदद फर्जी कूटरचित आधार कार्ड, चार अदद मोबाइल, दो अदद लैपटॉप जिसमें फर्जी कूटरचित आधार कार्ड के दस्तावेज हैं, एक अदद प्रिंटर जिससे फर्जी कूटरचित आधार कार्ड प्रिंट किया जाता है, तीन अदद एटीएम कार्ड, तीन अदद पैन कार्ड, दो अदद निर्वाचन कार्ड, दो अदद डीएल और तेरह हजार तीन सौ रुपये नकद बरामद हुए हैं। एसटीएफ उत्तर प्रदेश को विगत कुछ दिनों से नेपाल बॉर्डर से सटे विभिन्न जनपदों में फर्जी तरीके से आधार कार्ड बनाने वाले गिरोह के संबंध में सूचनाएं प्राप्त हो रही थीं। इस संबंध में एसटीएफ की विभिन्न इकाइयों टीमों ने भानु प्रताप सिंह पुलिस उपाधीक्षक एसटीएफ उत्तर प्रदेश लखनऊ के पर्यवेक्षण में निरीक्षक श्री सत्यप्रकाश सिंह के नेतृत्व में उप निरीक्षक Alok Rai, head constable Yashwant Singh, Nasruddin, Ashutosh Tiwari, Imran Khan, constable Mahendra Pratap Singh, Vinay Kumar Singh, Randhir Singh, STF team इकाई गोरखपुर की टीम गठित कर नेपाल बॉर्डर से सटे विभिन्न जनपदों में अभिसूचना संकलन की कार्रवाई प्रारंभ की गई तथा अभिसूचना तंत्र को सक्रिय किया गया। मुखबिरों से सूचना इकट्ठा कर, करने पर एसटीएफ टीम को सूचना मिली कि 11 फरवरी को कुल्ही बाजार नौतनवा जनपद महाराजगंज में फर्जी कूट रचित आधार कार्ड बनाने वाले गिरोह के कुछ लोग इकट्ठा होंगे। मुखबिर की सूचना पर एसटीएफ टीम नौतनवा बाजार पहुंचकर अस्पताल चौराहे के आगे गांधी आश्रम के पास पहुंची। गांधी आश्रम के बगल की गली में खड़े तीन व्यक्तियों की तरफ इशारा करके बताया कि यह लोग फर्जी कूटरचित आधार कार्ड बनाने वाले गिरोह के सदस्य हैं, जो नेपाल राष्ट्र के लोगों का फर्जी कूटरचित आधार कार्ड बनाते हैं। इस पर एसटीएफ टीम द्वारा आवश्यक बल प्रयोग कर तीनों व्यक्तियों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनके पास से उपरोक्त वस्तुएं बरामद हुईं। गिरफ्तार अभियुक्तों से पूछताछ के आधार पर बृजमनगंज रोड कुल्ही बाजार जनसेवा केंद्र से नरेंद्र प्रताप सिंह को भी गिरफ्तार कर लिया गया। उपरोक्त गिरफ्तार अभियुक्त मैनुद्दीन, श्याम सुंदर व आशु थापा ने पूछताछ में बताया कि नरेंद्र प्रताप सिंह जो बृजमनगंज रोड कुल्ही बाजार से जनसेवा केंद्र चलाता है, हम लोग फर्जी कूटरचित आधार कार्ड नेपाल राष्ट्र के लोगों का फर्जी कूटरचित तरीके से बनवाते हैं। गिरफ्तार नरेंद्र प्रताप सिंह ने उपरोक्त ने पूछने पर बताया कि मैनुद्दीन, श्याम सुंदर व आशु थापा जो डिटेल मुझे देते हैं उसी आधार पर मैं फर्जी कूटरचित आधार कार्ड नेपाल राष्ट्र के लोगों का फर्जी तरीके से बनाता हूं। चारों ने बताया कि एक आधार कार्ड बनाने में 20 से पच्चीस हजार रुपये मिलता है, जिसे हम लोग आपस में बांट लेते हैं। गिरफ्तार अभियुक्तों के विरुद्ध थाना नौतनवा जनपद महाराजगंज पर मुकदमा दर्ज कराया गया और अग्रिम विधिक कार्रवाई स्थानीय थाना द्वारा की जा रही है।